जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज सुनते हैं श्री कृष्ण से जुड़ी एक बड़ी ही सुंदर और रोचक कहानी, जब श्री कृष्ण ने देवताओं के अभिमान को चूर चूर किया। एक समय की बात है, जब दैत्यों और देवताओं में युद्ध हुआ तो देवताओं की विजय हुई, जिससे देवताओं में घमंड भर गया और उन्हें लगने लगा कि अब वो विजयी हो गए हैं, इसलिए वो सर्वश्रेष्ठ है और उनको कोई भी पराजित नहीं कर सकता है। इसलिए जब देवताओं को घमंड हुआ तो श्री कृष्ण उनके अभिमान को कुचलना चाहते थे, क्योंकि भक्त वत्सल भगवान नहीं चाहते कि उनके भक्तों में किसी तरह का अभिमान या गलत चीज़ का उनके हृदय में निवास हो। इसीलिए वह उनके सामने एक यक्ष, एक दिव्य प्राणी के अद्भुत रूप में प्रकट हुए। जब परम भगवान इस अद्भुत रूप में आकाश में प्रकट हुए तो देवता उनको पहचानने में असमर्थ थे। जिज्ञासा से बाहर इंद्र, जो स्वर्ग के राजा, ने अग्नि देवता और वायु देवता से कहा कि जाओ और उसकी परीक्षा लो, पूछो कि वह कौन है और मुझे आकर इसकी सूचना दो। अग्निदेव ने वहां जाकर पूछा, तुम कौन हो? भगवान ने अद्भुत यक्ष रूप में उत्तर दिया, तुम कौन हो? अग्निदेव ने बहुत ही गर्वित होकर के कहा कि तुम नहीं जानते कि मैं कौन हूँ? मैं अग्नि देवता हूँ, अग्नि अग्नि हूँ मैं। ओह, तो तुम अग्नि देवता हो, भगवान ने कहा। क्या तुम बहुत महान हो? तो अग्निदेव ने कहा, हाँ, मैं बहुत महान हूँ। तब श्री कृष्ण ने पूछा कि आप क्या-क्या कर सकते हैं? तब अग्निदेव ने कहा, मैं कुछ भी जलाकर राख कर सकता हूँ। तब भगवान ने घास का एक तिनका लिया और उसे अग्निदेव के सामने रख दिया और फिर कहा कि ठीक है, घास के इस छोटे से तिनके को ही आप जला दीजिए। अग्निदेव ने अपनी सारी शक्ति और ऊर्जा लगा दी, लेकिन वह उस तिनके को जला नहीं सके। तब भगवान ने कहा, क्या हुआ, कहाँ गई तुम्हारी शक्तियाँ? और उन्होंने पूछा। अब अग्निदेव का अहंकार चूर-चूर हो चुका था, क्योंकि काफ़ी प्रयासों के बाद भी वह उस तिनके को जला नहीं पाए। तब अग्निदेव ने अपना सिर झुका लिया और वहां से चले गए। तब पवन देवता यक्ष को देखने गए और पूछा, तुम कौन हो? यक्ष देवता ने कहा, तुम कौन हो? तब पवन देव ने कहा कि मैं पवन देव हूँ, पवन।
तब वायु ने गर्व से कहा, क्या आप बहुत महान हैं पवन देवता? जब श्री कृष्ण ने पूछा तब उन्होंने कहा, हाँ मैं वायु हूँ, वायु। फिर भगवान ने पूछा कि आप क्या-क्या कर सकते हैं? तब वायुदेव ने कहा, मैं कुछ भी उड़ा सकता हूँ। भगवान ने पुनः उनके सामने घास के छोटे से तिनके को इशारा करते हुए कहा कि ठीक है, अगर आप सब कुछ उड़ा सकते हैं तो आप इसे उड़ा दें। वायु ने अपनी पूरी ताकत लगा दी, विशाल पेड़ों को उखाड़ दिया, लेकिन घास का छोटा तिनका बिल्कुल भी नहीं हिला। वायुदेव का भी अहंकार चूर-चूर हो गया, क्योंकि काफ़ी प्रयासरत रहने के बाद भी वो घास के उस तिनके को हिला भी नहीं पाए और फिर वह सिर झुकाकर वहाँ से चले गए। अंत में इंद्रदेव जांच करने आए, लेकिन अद्भुत, वहाँ से यक्ष गायब हो चुका था, अर्थात श्री कृष्ण वहाँ से गायब हो चुके थे। वहाँ इंद्र ने भगवान शिव की पत्नी उमा देवी को देखा। तब उन्होंने उमा देवी से पूछा कि वह कौन था। तब उमा देवी ने कहा कि क्या तुम नहीं जानते कि वह कौन थे? वह परम ब्रह्म थे, परम ब्रह्म। आप ब्रह्म ज्ञान से रहित हैं, परम सत्य का ज्ञान नहीं है आपको, तो आप ब्रह्मा को कैसे पहचान सकते हैं? आपको ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति करनी चाहिए। और इस प्रकार से देवताओं के घमंड को भगवान ने चूर चूर किया और उन्होंने कहा कि इसीलिए भगवान कभी भी अपने भक्तों में अहंकार को नहीं भरने देते। जय।